हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे choliya Mushroom, जिसे कि Green Chickpea भी बोला जाता है। तो उसके लिए पॉट में हम ऑयल लेंगे और उसमें वन टीस्पून मैदा ऐड करेंगे। आप इस मैदे को बेसन से भी रिप्लेस कर सकते हो और इसे एक मिनट के लिए हम कुक कर लेंगे ताकि इसका रॉ फ्लेवर ना आए। ये हमारा कुक हो गया मैदा। तो अब हम इसमें रेडी मसाला डालेंगे टमाटोज़ और अनियंस का। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे पेज पर अवेलेबल है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें Green Chickpea डालेंगे। Green Chickpea को अच्छे से वॉश करके पानी स्ट्रेन किया हुआ है और इसे अच्छे से मिक्स करके कवर करके दो मिनट के लिए फुल फ्लेम पर पक, पकाएँगे क्योंकि हमारे Green Chickpeas जो हैं वो अभी गर्म नहीं है तो उससे हमारा मसाले का टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। दो मिनट के बाद हम इसका लिड खोलेंगे और इसे एक बार मिक्स करेंगे और अगर आपको ज़रूरत लगे तो हम इसमें टू टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि हमें इसे ड्राई ही भूनना है और इसे कवर करके स्लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए हम कुक कर लेंगे। अगर आपको बीच में ज़रूरत लगे तो आप वन टेबलस्पून पानी का और ऐड कर सकते हो और बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारी सब्जी पैन के तले में लग ना जाए। ये अभी हमारा अच्छे से कुक हो गया है और हमारे आ, मसाले ने ऑयल भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसे एक बार मिक्स करके इसमें मशरूम्स ऐड करेंगे। मैंने दो पैकेट Mushroom के ऐड किए हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी भी हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि मशरूम्स अपना पानी रिलीज कर देंगे और इसे कवर करके पहले दो मिनट पर हाई फ्लेम पर पकाएँगे, जिससे कि हमारे मशरूम्स ये देखिए पानी भी छोड़ देंगे और ये भी गर्म हो जाएँगे तो हमारी सब्जी का टेम्परेचर डाउन नहीं जाएगा।
मशरूम्स ने इतना पानी छोड़ा है कि हमें और पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर कुक करेंगे और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। अब हम इसमें एक tablespoon cashew paste add कर देंगे। कैश्यू पेस्ट ऐड करने से ये देखिए ग्रेवी कितनी थिक हो गई है। हमें इसे पकाते हुए 15 मिनट हो गए हैं। तो 15 मिनट के बाद ये हमारी सब्जी अभी रेडी है। तो एक बार इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे और मिक्स करके हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पका लेंगे। अगर आप ग्रेवी वाला चाहते हो तो इस टाइम पर आप इसमें पानी ऐड कर सकते हो, लेकिन मुझे इसी तरह के अच्छे लगते हैं तो मैं पानी ऐड नहीं करूँगी। दो मिनट के बाद ये हमारी सब्जी अच्छे से कुक हो गई है और अब हम इसमें ग्रीन कोरिएंडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी सब्जी रेडी है। हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेटर में निकाल लेंगे। और इसे ग्रीन कोरिएंडर से गार्निश करेंगे। तो ये हमारी छोले और Mushroom की सब्जी रेडी है। Thank you.